हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? वेलकम है हमारी चैनल में आपका। अच्छा, आज bhaiduj है, सो हैप्पी bhaiduj. भगवान करे आप सभी के भाई को लंबी उम्र दे और भाई बहन का प्रेम हमेशा बना रहे। और जैसे मेरे टाइटल्स में मैंने आ, आप जान गए होंगे कि मैंने 29 Years Se Bhai Duj सेलिब्रेट नहीं किया है, क्योंकि मैं यहाँ यूएस में आ गई थी, 92 में आई थी 1992 में। सो तब से अब तक का मेरा सेलिब्रेशन bhaiduj का हुआ ही नहीं है। और bhaiduj राखी एक ऐसा त्यौहार है कि इस दिन ना बड़ा लो फील होता है, बहुत लो फील होता है, बहुत लोनली फील करते हैं इस यहाँ पे कि। और मेरे साइड से यहाँ ना कोई भी नहीं है, मेरे इन लॉज की साइड से, मेरे हस्बैंड की साइड से सब है यहाँ, आई मीन मेरे इन लॉज यहाँ सब हैं, लेकिन मेरे मायके के तरफ से यहाँ कोई भी नहीं है। सो ये जो त्यौहार होता है ना यहाँ इस समय बड़ा लोनली फील होता है। चलो जाने दो, इस हैप्पी वाले दिन में सैड वाला दिन बात नहीं करते हम, सैड वाली। सो यहाँ मैंने लॉन्ड्री स्टार्ट कर दी है। सब बेडिंग की मैंने सबसे पहले डाल दिया था, वो निकल गया। और उसके बाद मैंने सब टॉवेल्स को मैं एक्चुअली दो वीक में एक बार मैं टॉवेल्स को सेपरेटली वॉश कर लेती हूँ, सो उसकी जो स्मेल्स वगैरह हो ना तो निकल जाए। सो बस वही डाल के आई हूँ। और ब्रेकफास्ट वगैरह यहाँ पे हो गया है। सो उसी के सारे यहाँ बर्तन मैं कर रही हूँ, किचन समेट रही हूँ अभी, क्योंकि अब lunch का टाइम भी हो जाएगा। सो एक तरफ मेरी लॉन्ड्री भी हो रही है। सो हाँ, bhaiduj के दिन ये होता है कि बहुत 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 आज के दिन इतना लोनली फील। सो मैं क्या करती हूँ ना, एक्स्ट्रा काम निकाले जाती हूँ। आज पूरा दिन मैं बस काम में अपने आप को बिज़ी रखती हूँ। हालांकि हम, मेरा एक ही भाई है, वो इंडिया में है, हम दोनों भाई बहन में बहुत प्रेम है, लेकिन फिर भी वो होता है ना कि भाई बस इस दिन आए बहन के यहाँ, बहन उसकी आगता स्वागता करे। सो बस ये सारी चीज़ें याद आ जाती है इस दिन। सो यहाँ पर lunch मैं प्रिपेयर कर रही हूँ, khichdi बन रही है आज मसाले वाली। हमारे यहाँ ना bhaiduj को khichdi बनती है, ऐसा बोलते हैं कि भाई बहन का प्रेम ज़्यादा बढ़ता है। अब ये कितनी सच्चाई है इसमें तो मुझे नहीं पता, लेकिन बस वही ट्रेडिशनल मैं भी फॉलो कर रही हूँ। सो मैंने यहाँ पे आ, सब जो khichdi में जाते हैं चीज़ें निकाल ली है फ्रिज में से, और तुअर की दाल को मैंने भिगो दिया है, और तुअर जो होते हैं फ्रोज़न वो भी निकाल के मैंने थोड़ा सा पानी में भिगो दिया है। और यहाँ पर कैरेट मैंने स्मॉल चॉप कर लिया है, और बिग एक अनियन ले लूँगी यहाँ पे, और चार पांच जितने टमाटो मैंने निकाल के रखे हैं, दो तीन ग्रीन चिली निकाल के रखी है। सो कुकर में बनाऊंगी मैं ये khichdi. सो सबसे पहले मैंने अराउंड दो टेबलस्पून जितना ऑयल लिया है एंड वन टीस्पून यहाँ मैंने घी लिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे बे लीव्स डाल दिया है, तमालपत्र होता है वो, राई एंड थोड़ा सा अजवाइन मैं इसमें दूंगी।
राई एंड अजवाइन का छौंक लगा लगा लूँगी इसके अंदर। सो, इसके बाद मैंने यहाँ पर लौंग लिए हैं कुछ और थोड़े से ब्लैक पेपर लिए हैं। ये ऑप्शनल है लेकिन इससे टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है khichdi में। और उसके बाद मैंने ये चॉप्ड अनियन इसके अंदर डाल दिया है और इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। नमक डाल दूँगी अनियन के जितना मैं यहाँ पे और हल्दी। और अब इसे अच्छे से सौटे करना है ढक करके। और मैंने फ्रोज़न यहाँ पे अदरक एंड जिंजर गार्लिक का पेस्ट मैंने डाल दिया है उसके अंदर। और बस वो अनियन जब तक सौटे हो रही है, मैं यहाँ टमाटो भी चॉप्ड कर लूँगी। सो आप सबकी दिवाली कैसे गई वो भी मुझे कमेंट करके बताना। और bhaiduj भी आप लोगों का कैसा गया वो भी मुझे कमेंट करके बताना। जो मेरी तरह है यहाँ लोनली फील करता है, जो भी ये वीडियो देख रहा है, सो वो अपना एक्सपीरियंस प्लीज़ कमेंट थ्रू मुझे शेयर करना। होता है ना कि शेयर करने से थोड़ा माइंड रिलैक्स हो जाता है कि हाँ भाई मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे जैसे होंगे कई होंगे यहाँ पे, लेकिन कमेंट थ्रू अगर पता चले तो ज़्यादा फील होता है कि हाँ है यार कोई है। मैं बड़ा ही लोनली फील करती हूँ जैसे मैंने कहा ना आपको। सो यहाँ पर मैंने दाल धो ली है। दाल धोने के बाद मैंने चावल ले लिया उसमें और ये अनियन भी सौटे हो गया है। और यहाँ पर वही बेसिक मसाले, रेड चिली पाउडर, क्या बोलते हैं, धनिया पाउडर, गरम मसाला वो डाल दिया था इसके अंदर। और अब मैंने टमाटो डाल दिया है और टमाटो डाल के मैंने इसे अच्छे से ढका था और थोड़ा सा टमाटो के हिसाब से सॉल्ट भी दे दिया था। और टमाटो सॉफ्ट होए तब तक मैंने ढक के फिर इसे खोल लिया था। और उसके बाद जो वेजी थे मेरे पोटैटो, तुअर एंड दाल चावल सब कुछ एक साथ डाल के उसे अच्छे से मैंने सौटे किया है थोड़ी देर के लिए। और उसके बाद मैंने यहाँ पानी डाल दिया है। कि ढीली khichdi बना रही हूँ मैं, सो इसलिए मैंने जैसे चावल और दाल का प्रपोर्शन इस तरह का लिया था ना कि थ्री फोर्थ कप ईच लिया था मैंने, तुअर एंड चावल। और उसके सामने मैंने टू एंड हाफ टाइम्स पानी लिया था क्योंकि मुझे ढीली khichdi बनानी थी इसलिए। अगर आप थोड़ा सा उसे खिला खिला बनाना चाहते हो तो डबल पानी लो। बस यहाँ पर मैंने योगर्ट लेके बीट कर लिया है अच्छे से। और योगर्ट में मैं छौंक नहीं करूँगी क्योंकि मसाले में ऑलरेडी है मसाला इनफ, सो इसमें राई जीरा वगैरह एक्स्ट्रा घी तेल नहीं यूज़ करूँगी, सिर्फ नमक एंड भुना हुआ जीरा मैंने उसमें डाल दिया है। कुकर का तीन विसल लगा लिया था, सो ये इसका प्रेशर रिलीज़ हो गया है, इसे हम खोल देंगे। और ये देखिए khichdi हो गई है अच्छे से। सो मुझे इस तरह की ढीली चाहिए थी, जैसे मैंने कहा अगर आपको खिली खिली चाहिए तो डबल पानी लो, मैंने टू एंड हाफ लिया था। सो ये देखिए हो गई है हमारी khichdi. और यहाँ पे छाछ भी रेडी है।
सो आप, आपको कौन सी और recipe देखना चाहते हो वो भी मुझे बताना, किस तरह का व्लॉग आप देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट करके बताना। सो मैं उस तरह का लेके आऊँगी, लेकिन प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर से करना। और यहाँ पर लॉन्ड्री भी मेरी हो गई है, फाइनल काम हो रहा है यहाँ पर। हालांकि फ़ाइनल तो नहीं है, अभी और कई सारे हैं, लेकिन इस व्लॉग में बस मैं ये लॉन्ड्री तक ही करूँगी क्योंकि बहुत बड़ा लंबा हो जाएगा अदरवाइज़ व्लॉग। सो ये सारे मेरे कपड़े भी यहाँ पे तय हो गए हैं। हालांकि कपड़े तो तय किया, सिर्फ टॉवेल्स आज डाला था और बेडिंग का किया था मैंने लॉन्ड्री। सो ये सारे हो गए हैं। सो I hope so ये छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ आप लाइक कमेंट ज़रूर से करना। चलिए फिर मिलते हैं एक अच्छे से व्लॉग के साथ। Until then take care, bye bye.